भाव आगे बढ़ने से पहले एक सुपर चैट कोश्चन आगया था उस पर एक बार मैं प्रेशन पूछ लेता हूं ये शुभम है और ये खाली शुभम की बात नहीं है हमेशा ऐसा ही होता है ये कह रहा है कि ममतार उदव के साथ अगर सीवी आई कुछ करती है तो राजनीति इक बदले का करार दे दिया जाता है क्या ये सच है तो भाय शुभम सका जवाब तो मैं दे देता हूं हुआ चाहे उदव ठाकरे वाला मामला हो चाहे मंता बेनर्जी वाला मामला हो इसके जाच के आदेश केंदर सरकार ने नहीं दिये है ये सुप्रिम कोर्ट और इसलिए सुप्रिम कोर्ट और हाई कोर्ट अगर आदेश दे रहे हैं जाच के तो उसमें राजनीती कहां से आ गई बहु कुछ कहना चाहेंगे इस पर बिलकुल मैं बोलूँगा देखो यह अभी रस्ते पर का अनाड़ी आजमी में समझ जाता है कि जब यह विंडेटा पॉलिटिक्स बदले की राजनीती बोलते हैं उसका कोई मतलब नहीं रहता है आप 10 शाज बार 15 बार 50 बार बोलते रहो तो उसका मतलब निकल जाता है कुछ बाति हैसी होती है कि देखो आम आपको खाने तो आम का सिज़न ही होता है आम अगर 12-12 मेने मिल जाए तो आमकी मजा ही निकल जाएगी हम लोग आप आप भी आपको अपकी उमर मेरे आसपास के हम लो के पास जाकर हम मिठाईया लेकर आते लड्डू लेकर आते तो लड्डू की जो खास लज्जत थी वह आप नहीं बच्छी है दिवाली में आजकल एक दूसरे के घर हम घर में बनाईया को बनाया हुआ पकवान भेशते नहीं कुछ हल्वाई से लेकर ही दे देते तो वो जो वो जो था तो बार बार आप पॉलिटिक्स वैंडेटा पॉलिटिक्स बोलोगे तो आम आजमीं किया पबन बहुत कर रहें तो इसे लोग भरोसा नहीं करतें और जेतने ही जलदी बीजेपी के जो अपोजीशन लीडर से वह संद्थ कि यो बोलते है ना हमारे मराटी में की लख्डबंग आया सिकानी है तो जब असली आ जाता है तब लोगban ने जूटी बोलता होगा यह आज आप आदमी लोगों पर प्रस्चेन के लिडर पर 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 मोराOk क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि यह रोज वहीं बोलते हैं हमारे मराठी में कहावत है सदा मरे चला कौन रड़े अगर हर दिन एक आदमी मरने लगा तो उसके लिए रोने के लिए कौन आएगा अगर डेमोकरसी रोज मरने लगी तो बोले भाड में जाए मुंसिपार्टी उटा के लेखे जाएगी यह मुर्दे को हाथ हम नहीं लगाएगी हमको भी काम धंदा करना है हमारा घर चलाना है र उसके कंदा देने के लिए हम क्यों आएंगे भाईया यह बात होती है ना